नमस्कार दोस्तों, आज का हमारा यह वीडियो इलेक्ट्रिकल में वर्क कर रहे लोगों के लिए काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। इस वीडियो के अंदर हम हमारी 3 phase motor के कनेक्शन के बारे में बात करने वाले हैं। आप सभी ने अगर आपकी इंडस्ट्री में मोटर का कनेक्शन किया होगा तो आपने देखा होगा कि मोटर का कनेक्शन हम दो तरीके से करते हैं। या तो हम हमारी मोटर को डेल्टा में कनेक्ट करते हैं या फिर कई केसेस में आपके सीनियर आपको बोलते हैं कि इस मोटर को स्टार में कनेक्ट कर दो। तो कई लोगों के मन में यही सवाल आता है कि आखिरकार कब हमें हमारी मोटर को डेल्टा में कनेक्ट करना चाहिए और साथ ही साथ ऐसी कौन सी जगह होती है जब हमें हमारी मोटर को डेल्टा में ना कनेक्ट करके हमें स्टार में कनेक्ट करना चाहिए। तो दोस्तों इस सवाल का जवाब काफी ज्यादा सिंपल सा होने वाला है। एक चीज तो आप सभी को पहले से ही पता है कि जब भी हम हमारी 3 phase motor का कनेक्शन करते हैं तो अधिकतर केस में जो कनेक्शन किया जाता है, मोटर को जो जोड़ा जाता है वो डेल्टा में कनेक्ट किया जाता है। आखिर स्टार और delta connection क्या है ये भी मैं थोड़ा सा बता दूं। तो हम सभी जब भी मोटर पे कनेक्शन करने जाते हैं तो हम सभी देखते हैं मोटर पे कुछ इस प्रकार से छह टर्मिनल होते हैं। आखिर ये छह टर्मिनल दोस्तों आते कहाँ से है? यह जो छह टर्मिनल है, इस छह टर्मिनल का मतलब होता है कि हमारी जो मोटर है इस मोटर के अंदर तीन वाइंडिंग हो रखी है। तो पहली वाइंडिंग से हमारा पहला टर्मिनल, दूसरा टर्मिनल निकल गया। इसी तरह दूसरी वाइंडिंग से हमारा तीसरा टर्मिनल, चौथा टर्मिनल और तीसरी वाइंडिंग से हमारा पांचवा टर्मिनल, छठा टर्मिनल। तो इस तरीके से मोटर के कनेक्शन के समय हमें छह टर्मिनल मोटर पर देखने को मिलते हैं। अब जब भी मोटर के कनेक्शन की बात आती है तो अधिकतर केस में हमें मोटर को डेल्टा में ही कनेक्ट करना होता है। तो डेल्टा में हम कैसे कनेक्ट करते हैं, हम सिंपल सा इधर से इन दोनों को शॉर्ट कर देते हैं, फिर इन दोनों को शॉर्ट और इन दोनों को शॉर्ट करके फिर बाद में हमारे एक साइड are, इधर येलो और इधर ब्लू, इस तरीके से आर वाई बी फेज देके हमारी मोटर को डेल्टा में जोड़ देते हैं। तो दोस्तों कुछ इस तरीके से तो होता है हमारा delta connection. अब हम बात करते हैं star connection की। तो star connection में हमारे वही छह टर्मिनल है, लेकिन star connection में अलग ये होता है, हम हमारी मोटर को पहले डेल्टा में कुछ इस तरीके से शॉर्ट कर रहे थे जैसा आपको इस इमेज में भी दिख रहा है। लेकिन जब बात आती है star connection की तो हम इधर के तीनों पॉइंट को आपस में शॉर्ट कर देते हैं और फिर बाद में जो इधर के टर्मिनल बचते हैं इसमें दे देते हैं हम एक में आर, एक में येलो और एक में दे देते हैं हमारे ब्लू फेज। तो इस तरीके से हमारा होता है star connection. तो दोस्तों यह तो अब आपको क्लियर हो गया कि आखिर star connection और delta connection कैसे किया जाता है। अब बात आती है कि कब star connection किया जाता है और कब delta connection किया जाता है। तो दोस्तों देखिए, हमारी मोटर को हम किस कनेक्शन पे चलाएंगे वह पूरा का पूरा डिपेंड होने वाला है कि हमारी मोटर पर हम किस प्रकार का लोड जोड़ रहे हैं। मतलब कि हमारी जो मोटर का रोटर है, इस रोटर के ऊपर हम हमारे कितने लोड को कनेक्ट करने वाले हैं उसी पे ही डिपेंड करेगा कि हम हमारी मोटर को स्टार में जोड़े या डेल्टा में। अगर मैं आपको डायरेक्ट एक लाइन में आंसर दूं तो हम सभी को ध्यान रखना है, अगर हमारी मोटर पे नो लोड की कंडीशन है या फिर हमारी मोटर पे लोड कम जुड़ा हुआ है, इसकी कैपेसिटी का सिर्फ 40% लोड या इससे कम जुड़ा हुआ है, तो उस केस में हम हमारी मोटर को स्टार में कनेक्ट करते हैं। लेकिन अगर हमारी मोटर पर 40% से ज्यादा लोड है, 50% या इससे भी ज्यादा लोड है, तो उस केस में हम हमेशा मोटर पे delta connection ही प्रेफर करते हैं। अब आप सभी लोग यही सोचेंगे कि आखिरकार हम कैसे पता करेंगे कि मोटर पे हमारा कितना लोड जुड़ा हुआ है। मोटर तो हमारी इंडस्ट्री में चल रही होती है, हम कैसे पता करें कि मोटर पे लोड कम है या ज्यादा। और एक सवाल यह भी आ रहा होगा कि अगर हमारी मोटर उसके पूरे लोड पे नहीं, सिर्फ अनलोड की कंडीशन में है और उसको हम delta connection में चलाते रहेंगे तो उससे हमें क्या नुकसान होने वाले हैं। तो दोस्तों इन सभी सवालों को भी हम जान लेते हैं। सबसे पहले हम यह जान लेते हैं कि आखिरकार हम कैसे पता करें कि हमारी motor load condition में है, अनलोड में है या फुल load condition में है। तो उदाहरण के लिए मान लेते हैं कि आपके पास में एक पंद्रह किलोवाट की मोटर है जिसका आपको पता करना है कि वह लोड की कंडीशन में, अनलोड की कंडीशन में। तो आपको क्या करना है, सबसे पहले आपकी इस मोटर का फुल लोड करंट निकालना है। वैसे तो फुल लोड करंट आपको आपकी मोटर की नेम प्लेट पर भी देखने को मिल जाएगा, लेकिन अगर नेम प्लेट पे नहीं दिख रहा है या फिर आप नहीं देख पा रहे तो उस केस में आप एक फॉर्मूले का उपयोग कर सकते हैं जिसे हम फुल लोड करंट फॉर्मूला कहते हैं। इसके अंदर आपको क्या करना है, आपके पास में जितने मोटर के किलोवाट है उस किलोवाट के अंदर एक हजार का मल्टीप्लाई कर देना है। इसके बाद में डिवाइड करना है जितने आप वोल्टेज दे रहे हो उसके अंदर रूट थ्री का मल्टीप्लाई करना है। अगर थ्री फेज की मोटर है तो आप रूट थ्री का मल्टीप्लाई करेंगे, अगर सिंगल फेज की मोटर है तो आप यहाँ पे रूट थ्री को हटा देंगे और डायरेक्ट वोल्टेज के साथ में आप पावर फैक्टर को मल्टीप्लाई कर देंगे। तो अभी मुझे मेरी मोटर की पावर किलोवाट पता है तो मैं यहाँ लिखूंगा पंद्रह इंटू यहाँ पे करूंगा एक हजार, इसके बाद में नीचे डिवाइड करूंगा वोल्टेज मेरी मोटर को मैं उदाहरण के लिए मान लेता हूँ चार सौ पंद्रह दे रहा हूँ तो यहाँ पे लिखता हूँ चार सौ पंद्रह। और मुझे यह भी पता है यह मोटर मेरी थ्री फेज से चल रही है तो मैं क्या करूंगा यहाँ पे रूट थ्री लिखूंगा। रूट थ्री की जो वैल्यू होती है वह वैल्यू मैं डायरेक्ट लिख लेता हूँ जो कि होती है वन पॉइंट सेवन थ्री टू और मल्टीप्लाई करूंगा पावर फैक्टर से जीरो पॉइंट एट। तो दोस्तों मैं इसको सॉल्व कर लेता हूँ। तो पंद्रह इंटू एक हजार ऊपर वाली वैल्यू को मल्टीप्लाई करने के बाद आती है पंद्रह हजार और नीचे वाली वैल्यू को मल्टीप्लाई करने के बाद आता है मेरा पांच सौ पिचहत्तर। तो अब इस केस में अगर इन दोनों को मैं डिवाइड करता हूँ तो मेरे पास में फुल लोड करंट जो आता है वो आता है ट्वेंटी सिक्स एम्पियर, छब्बीस एम्पियर। तो दोस्तों मुझे यह तो पता चल गया मेरी इस पंद्रह किलोवाट की मोटर का जो फुल लोड करंट कैपेसिटी है वह छब्बीस एम्पियर की है। तो अगर इस छब्बीस एम्पियर से ज्यादा मेरी मोटर में करंट जा रहा है तो मेरे को उसको कम करना है, वरना मेरी ये मोटर जल जाएगी। लेकिन अब सवाल आता है कि कब स्टार में जोड़ना है और कब डेल्टा में मोटर को जोड़ना है। तो दोस्तों जैसे ही आपको ये फुल लोड करंट पता चलता है आपको क्या करना है, इस फुल लोड करंट का जो भी आपके पास में एम्पियर है इसका आपको फोर्टी परसेंट निकाल लेना है। तो फोर्टी परसेंट आप कैसे निकालेंगे, twenty six ampere multiply by forty divide by सौ। और सिंपल करने के लिए आप ऐसे कर सकते हैं छब्बीस इंटू जीरो पॉइंट फोर। और जैसे मैं इन दोनों को मल्टीप्लाई करता हूँ मतलब कि छब्बीस एम्पियर का फोर्टी परसेंट निकालता हूँ तो वो आता है मेरे पास दस पॉइंट चार एम्पियर। तो दोस्तों अब यह जो मेरे पास में वैल्यू है दस पॉइंट चार एम्पियर, अगर मेरी मोटर सिर्फ इतना ही करंट ले रही है या फिर इससे भी कम करंट ले रही है तो मेरे को सिंपल सी बात है मेरी इस पंद्रह किलोवाट की मोटर को star connection पे जोड़ना होगा। लेकिन अगर मेरी मोटर दस पॉइंट चार एम्पियर से ज्यादा करंट ले रही है तो उस केस में मैं मेरी मोटर को नॉर्मल कंडीशन में डेल्टा कंडीशन में ही चलाऊंगा। तो दोस्तों अब आपको यह तो पता चल गया कि कब मोटर को हमारी स्टार में चलाया जाता है, कब डेल्टा में चलाया जाता है। अब हम आखिरी के अंदर एक लाइन में यह भी जान लेते हैं कि आखिरकार कम लोड की कंडीशन में मोटर को डेल्टा से हटा के स्टार में क्यों चलाया जाता है। तो दोस्तों इसका जवाब भी काफी ज्यादा सिंपल सा है। अगर आप आपकी मोटर को चालीस परसेंट लोड से भी कम लोड पर जोड़ते हो तो उस कंडीशन में हमारी ये जो मोटर है इसकी एफिशिएंसी काफी ज्यादा डाउन हो जाती है। एफिशिएंसी डाउन का मतलब कई सारी बातें हो सकती है, जैसे कि हमारी मोटर बिना मतलब कि एक्स्ट्रा हीट भी ले सकती है, क्योंकि हम इस मोटर को अनलोड की कंडीशन में चला रहे हैं, इस पर बराबर लोड भी नहीं दे रहे हैं और इस पर पूरा एम्पियर भी जा रहा है। तो इस केस में हो सकता है कि ये मोटर जो है ये ओवर हीट भी कर जाए। लेकिन इसका जो मेन आंसर जो बताया जाता है वो यही बताया जाता है कि हमारी ये जो मोटर है यह मोटर की एफिशिएंसी जो होगी वो काफी ज्यादा घट जाती है। वैसे एफिशिएंसी क्या होता है?
इसके ऊपर मैंने एक डिटेल वीडियो भी बना रखा है, आपको वह वीडियो इसी एंड स्क्रीन में दिख रहा होगा, आप वह वीडियो भी देख सकते हैं। तो अगर आपसे कभी इंटरव्यू के अंदर भी पूछ लिया जाए कि आखिरकार अनलोड की कंडीशन में मोटर को स्टार में क्यों चलाया जाता है, तो आप सिर्फ इतनी सी लाइन बोल सकते हो कि अगर हम हमारी मोटर को star connection पे चलाते हैं तो उस केस में हम हमारी मोटर को कम लोड पर भी ज्यादा एफिशिएंट रख पाते हैं। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ आज का ये वीडियो आपके लिए काफी ज्यादा हेल्पफुल रहा होगा। आपको ये वीडियो कैसा लगा प्लीज वीडियो एक लाइक करके जरूर बताइएगा। अगर आपके अभी भी इस वीडियो के प्रति इलेक्ट्रिकल वीडियो के सवाल रह जाते हैं तो आप मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। इलेक्ट्रिकल वीडियो से आप पसंद करते हैं आज हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।